हाँ, प्रणाम गुरु जी। आज मन में ये आया, वो एक who am आई या who am आई वो पढ़ रहा था, तब ये मन में आया कि इस सवाल जवाब हम लोग बैठ के कर रहा था, इंक्वायरी करना चाहिए तो जाके कुछ मिलेगा, लास्ट में जो रह जाता है वो मैं हूँ। तो ये सवाल जवाब करते करते मैंने देखा सबके साथ कि सब उलझा हुआ हूँ मैं, इतना उलझन तैयार हो गया कि ये तो और उलझा ही रह जाऊंगा इस तरह से, तो कैसे मैं पहुंच जाऊंगा। ऐसे तो जितना सवाल करूंगा सवाल होते जाएगा होते जाएगा और उलझा ही जाऊंगा।
तुम्हें कैसे पता सवाल करोगे तो सवाल होते ही जाएगा होते ही जाएगा? तुमने कितने कितने करे हैं आज तक? हम्म आज तक करे कितने हैं? जिंदगी में कुल मिला के पौने तीन सवाल करे हैं, और फिर कह रहे हो कि मुझे ये समझ में आया कि जितना करूंगा होते ही जाएगा होते जाएगा। तुम अनंत सवाल कर चुके हो, करे हैं कुल पौने तीन। तुम्हें कैसे पता, बताओ तो, तुमने ये कैसे अनुमान लगा लिया कि सवाल तो अंतहीन है? कैसे? आज दोपहर भर की मशक्कत से तुमने जीवन भर का निष्कर्ष निकाल लिया। सवाल अचानक आ नहीं गए हैं, उलझन अचानक बढ़ नहीं गई है। जो उलझनें पहले से ही थीं वो उद्घाटित हो गई हैं, प्रकट हो गई हैं। अब वो प्रकट हो गई हैं तो बड़ा खौफ उठता है, क्या कि अरे हमारे भीतर इतनी गांठें थीं, इतनी उलझनें थीं। तो ये सवाल जवाब लगता है चीज़ ही गड़बड़ है। सवाल जवाब करो तो भीतर की उलझन दिखाई देने लग जाती है, तो सवाल जवाब करो ही मत। सवाल जवाब बहुत ज़रूरी है, करो, जान लगा के करो। वो घड़ी, वो बिंदु बहुत बहुत बाद में आता है जब सवाल जवाब की कोई ज़रूरत नहीं रह जाती। वो आता है, लेकिन अभी उसकी बात करना व्यर्थ है। ये ऐसी सी बात होगी कि जैसे कोई अभी बच्चा जो बोकैया चलता हो घुटनों के बल, और बस अभी किसी तरीके से उसने टेबल मेज पकड़ के खड़ा होना सीखा हो, उससे चर्चा की जाए विश्व का तीव्रतम धावक बनने की, कि सौ मीटर कैसे दस सेकंड के अंदर अंदर निकालना है, सौ मीटर दस सेकंड के अंदर अंदर निकाले जा सकते हैं, लेकिन ये बात अभी तुम साल भर के बच्चे से करोगे क्या? बोलो। तो इसी तरीके से प्रश्न उत्तर इत्यादि भी पीछे छोड़े जा सकते हैं, लेकिन वो बात अभी नहीं करो। ज़रूर रमण महर्षि को पढ़ रहे थे, उन्होंने कहीं पर कह दिया होगा कि all questions are useless, all answers are useless. तुमने कहा जेब बात, यही तो हम चाहते थे, न सवाल करने की कोई मजबूरी हो, न जवाब सुनने की, क्योंकि सवाल करो तो जवाब सुनना पड़ता है और जवाब कई बार कटार जैसा काट जाता है। तो आम दिनचर्या भली रहती है, उसमें कोई सवाल जवाब होता ही नहीं। उसमें क्या होता है, जैसा साहब ने फरमाया, खाना, काम करना, फिर खाना और सो जाना। उसमें कहाँ सवाल कहाँ जवाब। ये सवाल जवाब चीज़ ही बड़ी बेकार होती है, उलझन में डाल देती है। जैसे जीवन का सेप्टिक टैंक खुल गया हो, जीवन भर का जितना मलमूत्र हगा मूता है वो सब उसमें भरा रहता है, वही जिंदगी है। पर जब तक उसका ढक्कन बंद रहता है तब तक सुविधा है, कुछ नहीं। पर कभी कभार वो बजबजाने लग जाता है, फिर उसका ढक्कन खोलना पड़ता है, उसमें मुंह डाल के देखना पड़ता है, उसी को अध्यात्म कहते हैं। और फिर आदमी कहता है ये ज़रूरी है क्या? नहीं, बिल्कुल ज़रूरी नहीं है, बंद कर दो ढक्कन, तुम्हारा ही माल है भाई, जो चाहो करो। लेकिन कुछ लोग होते हैं सफाई पसंद, वो कहते हैं दिख रहा हो कि ना दिख रहा हो, हमें पता है कि भीतर ही भीतर बजबजा रहा है। हम कैसे अपने आप को धोखे में दे लें कि सब ठीक है? सब ठीक नहीं है, मामला गड़बड़ है। वो सवाल जवाब करते हैं, वो उन चीज़ों को भी खोद खोद के बाहर निकालते हैं जो अन्यथा जीवन भर छुपी रह जाती। वो अपनी छोटी से छोटी कमी ढूंढते हैं, वो जीवन में छोटी से छोटी जो बीमारी होती है उसको भी पकड़ते हैं। वो जीवन के सब छोटे छोटे झूठों के पीछे भी डंडा लेके पड़ जाते हैं कि इसको भी भगाना है। और ये काम कई बार अनावश्यक लगेगा, लगेगा यार सब ठीक तो चल रहा है, क्यों ज़बरदस्ती चलती हुई चीज़ को बार बार बिगाड़ें, क्यों ज़बरदस्ती ठीक ठाक मुद्दों पर भी सवालिया निशान खड़े करें, कोई ज़रूरत नहीं है, मत करो। ये काम तो देखो सत्य के प्रेमी का है कि उसको झूठ पसंद नहीं है, वो फिनिकी है।
उसको ज़रा सा भी दाग धब्बा दिखता है तो उसको मिटाने लग जाता है। उसको अपने सवालों में अगर ज़रा कहीं भी थोड़ी अशुद्धि दिखाई देती है तो वो और खोद खोद के सवाल पूछता है, बोलता है नहीं बताओ बात क्या है, यहाँ कहीं झूठ छुपा बैठा है, हमें अभी अभी गंध आई है। हम्म अभी तुम्हारे ऊपर है कि तुम्हें सच से प्यार कितना है और तुम बदबू को बर्दाश्त कितना कर लेते हो। तुम बदबू के ही पारखी बन जाओ, बिल्कुल कनोजियर, तो फिर ठीक है, जीवन बजबजाता रहे, तुम्हें कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हम्म उपनिषदों में भी जाओगे, बहुत सारे ऐसे ऊंचे ग्रंथ हैं जिनके पास जाओगे तो वहां तुम आरंभ में चर्चा पाओगे, बल्कि वाद विवाद पाओगे। वही जो चर्चा है, वही जो संवाद कह लो तो संवाद, विवाद कह लो तो विवाद, वही आगे चल करके फिर मौन बन जाता है। पर मौन इतना सस्ता नहीं होता ना कि सवाल करे बिना ही मिल जाए। पहले सवाल करो, वही सवाल जवाब सवाल जवाब आगे जा करके कभी बहुत आगे मौन बन जाएगा। हम्म?